नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपके स्वागत है। आज मैं बात करने वाला हूं अपने यूएन अकाउंट में आधार कार्ड आप लिंक कैसे कर सकते हो। पहले मैंने यहां पर आपको बता देता हूं, ऑनलाइन कोई भी प्रोसेस नहीं है। अगर आपको भी अपने यूएन अकाउंट में आधार कार्ड लिंक करना है तो कैसे करना है, मैंने इस वाले वीडियो में आपको डिटेल्स में बताने वाला हूँ। ऑनलाइन जो भी प्रोसेस था यहाँ पर क्लोज हो चुका है। जैसे कि उमंग ऐप के थ्रू अगर अपने लिंक करने चाहते थे, पहले यहाँ पर लिंक होता था, अब फिलहाल यहाँ पर अपने यूएन अकाउंट में आधार कार्ड लिंक नहीं होगा उमंग ऐप के थ्रू। यूएन अकाउंट लॉगिन करके केवाईसी पोर्टल पर यहाँ पर जाके पहले यहाँ पर आधार कार्ड लिंक होता था, केवाईसी पोर्टल के थ्रू यहाँ पर अपने यूएन अकाउंट में आधार कार्ड पहले लिंक होता था, अब फिलहाल यहाँ पर सारे क्लोज हो चुका है। अगर आपको भी आधार कार्ड लिंक करना है अपने यूएन अकाउंट के साथ तो इस वाले वीडियो को आप लोग कंप्लीट देखते हैं तो अभी जाके आपको यहाँ पर पता चलेगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, मैंने पहले यहाँ पर आपको बता देता हूँ, यहाँ पर बिना आधार कार्ड के पहले यहाँ पर लॉगिन होता था, जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। फिलहाल अगर आपके यूएन अकाउंट में आधार कार्ड लिंक नहीं होगा, आपके यूएन अकाउंट ओपन भी नहीं होगा। जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, इसी तरीके से आपके पास एरर आ जाएगा। पहले यहाँ पर मैं दिखाई देता हूँ, पहले यहाँ पर आधार कार्ड लिंक नहीं था, यहाँ पर यूएन अकाउंट ओपन होता था। फिलहाल अभी यहाँ पर यूएन अकाउंट लॉगिन नहीं होगा, तो आपको क्या करना है मैंने यहाँ पर आपको डिटेल्स में बताने वाला हूँ। डिटेल्स में बताने के बाद आपको यहाँ पर पता चल जाएगा। पहले मैंने यहाँ पर यूएन अकाउंट को लॉगिन करके दिखाया हूँ, पहले यहाँ पर आधार कार्ड लिंक नहीं था, अब यहाँ पर फिलहाल यूएन अकाउंट में आधार कार्ड लिंक हो चुका है। तो इसी के बारे में मैंने यहाँ पर आपको डिटेल्स में बताने वाला हूँ। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं।
सबसे पहले क्या करना है, इस वाले वीडियो के नीचे मैंने इसका लिंक दे रखा हूँ, क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप डाउनलोड कर सकते हो, नहीं तो गूगल के थ्रू भी यहाँ पर आप डाउनलोड कर सकते हो। ज्वाइंट डिक्लेरेशन फॉर्म डालने के बाद आपके पास एक पीडीएफ आ जाएगा, वहां से भी आप डाउनलोड कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अब यहाँ पर आपको बात समझने पड़ेगा, इस वाले फॉर्म को आपको फिलअप करना है या नहीं करना है। यहाँ पर मैंने एक एक चीज डिटेल्स में बताता हूँ। अगर आपके यूएन अकाउंट में जैसे कि नाम हो गया, जेंडर हो गया, अपने डेट ऑफ बर्थ हो गया, सेम है किसके साथ, आपके आधार कार्ड के साथ। अगर आपके यूएन अकाउंट में पर्सनल डिटेल्स और अपने आधार कार्ड में डिटेल्स यहाँ पर मैच होता है, आपको यहाँ पर इस वाले फॉर्म को फिलअप करना कोई भी जरूरी नहीं है। तो आपके यूएन अकाउंट में आधार कार्ड लिंक कैसे होगा, आपको क्या करना है, अपने एम्प्लॉयर से, आपके जो कंपनी वाले, आपके जो नियोक्ता है उससे आपको एक बार बात करना पड़ेगा और अपने आधार कार्ड के डिटेल्स जो भी है आपको क्या करना है अपनी कंपनी के पास भेजना है, नहीं तो आप कंपनी से भी जाके आप मिल सकते हो। तो आपके यहाँ पर कंपनी वाले यहाँ पर अपने आधार कार्ड को लिंक कर देगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अब इस वाले फॉर्म को आपको फिलअप क्यों करना है, यहाँ पर डिटेल्स में आपको समझना बहुत जरूरी है। अगर आपके यूएन अकाउंट में जैसे कि नाम गलत है, जेंडर गलत है और अपने डेट ऑफ बर्थ गलत है, तो आपको इस वाले फॉर्म को फिलअप करना ही है, नहीं तो आपके आधार कार्ड लिंक नहीं होगा। इस चीज को थोड़ा सा ध्यान रखना है। अब यहाँ पर आपके दिमाग में सवाल आ रहा होगा, हमारे यूएन अकाउंट में जो भी पर्सनल डिटेल्स है हमें कैसे पता चलेगा। अगर आप पता करने चाहते हो अपने पीएफ ऑफिस जाके यहाँ पर आपकी डिटेल्स निकालवाने पड़ेगा, उसके बाद ही आपको यहाँ पर अपने पर्सनल डिटेल्स पता चलेगा। ऑनलाइन आप पता नहीं कर सकते, इस चीज को थोड़ा सा ध्यान रखना है, क्योंकि आपके आधार कार्ड यहाँ पर लिंक नहीं है, अपने पर्सनल डिटेल्स यहाँ पर आप चेक नहीं कर सकते अपने यूएन अकाउंट में। अगर आपके आधार कार्ड में डिटेल्स अलग है और अपने यूएन अकाउंट में डिटेल्स अलग है, तो आपको यहाँ पर ये वाले फॉर्म को फिलअप करना है। पहले आपको क्या करना है, जिस डेट को आपको पीएफ ऑफिस में सबमिट करना है वही डेट आपको यहाँ पर फिलअप करना है। सपोज मान लीजिए यहाँ पर आपको 12 दिसंबर 2022 को आपको यहाँ पर सबमिट करना है, तो आपको क्या करना है, इसी तरीके से फिलअप कर लेना है, जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। नेक्स्ट क्या करना है, जिस पीएफ ऑफिस में आपको सबमिट करना है दूसरे पीएफ ऑफिस में आप सबमिट नहीं कर सकते।
आपके पीएफ ऑफिस में ही आपको यहाँ पर सबमिट करना है। सपोज मान लीजिए आपके पीएफ ऑफिस यहाँ पर दिल्ली में है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर दिल्ली टाइप करना है। आपके जो भी पीएफ ऑफिस है वो आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है इसी तरीके से। नेक्स्ट क्या करना है, अपने नाम आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है। नेक्स्ट आपको क्या करना है, यहाँ पर आपके कंपनी के नाम यहाँ पर फिलअप कर देना है। आपके कंपनी के नाम जो भी है आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है। नेक्स्ट आपको क्या करना है, यहाँ पर pf number फिलअप कर देना है। अगर आपके पास यूएन नंबर है तो आप यहाँ पर यूएन नंबर फिलअप कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट आपको क्या करना है, नीचे की तरफ आना है। यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है करेक्ट और यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है रॉन्ग। तो आपके पर्सनल डिटेल्स निकालने के बाद आपको जो भी पता चल रहा है, सपोज मान लीजिए आपके नाम गलत है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर गलत डिटेल्स आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है। जो भी आपके करेक्ट डिटेल्स है वो आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है। जैसे कि नाम हो गया, फादर नेम हो गया, आपको यहाँ पर एक बार चेक कर लेना है पर्सनल डिटेल्स निकालने के बाद। उसके बाद आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है। यहाँ पर date of birth, joining date और लिविंग डेट मतलब डेट ऑफ एग्जिट डेट आपको यहाँ पर फिलअप करना है। अगर आपके रॉन्ग है तो। अगर आपके ओनली नाम गलत है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर अपने यूएन अकाउंट में जो भी गलत नाम है वो आपको यहाँ पर फिलअप करना है और आपके यूएन अकाउंट में आप जो भी नाम चाहते हो वो आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है। अपने हिसाब से आप यहाँ पर फिलअप कर सकते हो। बहुत सारे मन में यहाँ पर सवाल है, बहुत सारे कमेंट आता है ज्वाइंट डिक्लेरेशन फॉर्म फिल करने के टाइम में यहाँ पर कौन सा नाम फिल करना है। मैंने यहाँ पर आपको बताया था करेक्ट नाम आपको यहाँ पर फिलअप करना है। जो भी आपके रॉन्ग नाम है वो आपको यहाँ पर फिलअप नहीं करना है, इस चीज को थोड़ा सा ध्यान रखना है। सपोज मान लीजिए यहाँ पर आपके करेक्ट नाम है अमित, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर अमित इसी तरीके से फिल करना है। सपोज मान लीजिए पहले यहाँ पर अमित कुमार था, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर इसी तरीके से आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है। अब यहाँ पर आधार कार्ड लिखने का इस वाले फॉर्म में आपको कोई भी ऑप्शन नहीं मिलेगा, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आधार टाइप करना है। नेक्स्ट आपको क्या करना है, अपने आधार कार्ड के जो भी नंबर है वही वाले नंबर आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है। इसी तरीके से यहाँ पर आपको आधार इसी तरीके से लिखना है। मैंने यहाँ पर कंप्यूटर में बता रहा हूँ, जो कि आपको यहाँ पर डिटेल्स में समझ में आए, इसी वजह से मैंने यहाँ पर बता रहा हूँ। आप यहाँ पर हाथ में भी फिल कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद आपको क्या करना है, नीचे की तरफ आना है। नीचे की तरफ आने के बाद आपको क्या करना है, अपने सिग्नेचर आपको यहाँ पर कर देना है। नेक्स्ट आपको क्या करना है, अपने कंपनी के सिग्नेचर और स्टैम्प होना बहुत जरूरी है, नहीं तो आपके यहाँ पर फॉर्म सबमिट नहीं लेगा। इस चीज को आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। अगर आपके यूएन अकाउंट में डिटेल्स अलग है तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, आपके यहाँ पर आईडी प्रूफ भी सबमिट करने पड़ेगा। तो आपके यूएन अकाउंट में क्या क्या करेक्शन करवाना है वो भी आपको यहाँ पर समझने पड़ेगा। यहाँ पर मैंने एक चीज बताई हूँ, अगर आप ओनली आधार कार्ड ऐड करने चाहते हो एम्प्लॉयर से आप ऐड करा सकते हो। अगर आपके डिटेल्स गलत है तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है आपके क्या क्या डिटेल्स गलत है, उसी हिसाब से आपको यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स भी सबमिट करने पड़ेगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर आप पैन कार्ड सबमिट कर सकते हो, वोटर आईडी कार्ड, यहाँ पर पासपोर्ट, यहाँ पर ड्राइविंग लाइसेंस, यहाँ पर आधार कार्ड, ये सारे कुछ आपको यहाँ पर लेके जाने पड़ेगा पीएफ ऑफिस में, क्योंकि कौन सा डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर मांग लेगा आपको भी यहाँ पर पता नहीं चलेगा। जैसे कि अगर आपके यूएन अकाउंट में डेट ऑफ बर्थ गलत है, आपको क्या करना है, यहाँ पर पासपोर्ट आप सबमिट कर सकते हो, नहीं तो आपको क्या करना है, अपने डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट आप यहाँ पर सबमिट कर सकते हो। यहाँ पर बहुत सारे रीजन हो सकता है आपके यूएन अकाउंट में क्या प्रॉब्लम है मेरे को तो नहीं पता, लेकिन आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, सारे डॉक्यूमेंट्स आपको लेके जाना है। लेकिन आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, जो भी आप यहाँ पर डॉक्यूमेंट सबमिट करने के लिए जा रहे हो पीएफ ऑफिस में, आपके एम्प्लॉयर से यहाँ पर सिग्नेचर स्टैम्प होना बहुत जरूरी है, नहीं तो यहाँ पर आपके डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर सबमिट नहीं लेगा। इसको आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, सारे फॉर्म फिलअप करने के बाद अपने सिग्नेचर होगा यहाँ पर कंपनी के सिग्नेचर और स्टैम्प के साथ आपको क्या करना है, पीएफ ऑफिस में सबमिट करना है। अब यहाँ पर बात आता है, अगर आपकी कंपनी अभी चालू है यहाँ पर आप ये सारे प्रोसेस फॉलो कर सकते हो। अगर आपके कंपनी क्लोज हो गया, आपके बैंक अकाउंट जिस बैंक में है उसी बैंक मैनेजर के सिग्नेचर और स्टैम्प आपको यहाँ पर करवाना है।
बिल्कुल आप लोगों ने सही सुना, अगर आपके कंपनी बंद हो जाता है तो आपको क्या करें, जिस बैंक में आपके अकाउंट है उसी बैंक मैनेजर के सिग्नेचर और स्टैम्प सारे पेज में आपको यहाँ पर करवाने पड़ेगा। इस चीज को आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। जैसे कि यहाँ पर ज्वाइंट डिक्लेरेशन फॉर्म में और आपके जो भी आईडी प्रूफ होगा सारे आईडी प्रूफ में बैंक मैनेजर के साइन और स्टैम्प होना बहुत जरूरी है। उसके बाद आपको क्या करना है, पीएफ ऑफिस में जाके आपको यहाँ पर सबमिट करने पड़ेगा। यहाँ पर आपके आधार कार्ड भी ऐड हो जाएगा, अगर आप कुछ करेक्शन करवाने चाहे तो करेक्शन भी हो जाएगा। इस चीज को आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो मैंने यहाँ पर आपको लाइव प्रूफ के साथ डिटेल्स में बता दिया।
दिया।
जैसे कि मैंने यहाँ पर आपको डिटेल्स में बताया, पहले यहाँ पर आधार कार्ड लिंक नहीं था, अब यहाँ पर आधार कार्ड भी लिंक हो चुका है। जैसे यहाँ पर आधार कार्ड लिंक हो चुका है, यहाँ पर अकाउंट ओपन भी हो रहा है, मतलब यूएन अकाउंट यहाँ पर ओपन हो रहा है। अगर आपके यूएन अकाउंट में भी आधार कार्ड लिंक करवाना है, इसी तरीके से आपको यहाँ पर लिंक करवाना है। दोस्तों ये था थोड़ा जानकारी, जानकारी को अगर आपको अच्छा लगा लाइक Share Comment करना बिल्कुल ना भूले।